हेलो दोस्तों देगने दूस में आपका स्वागत है आज दोस्तों हम उन्बॉक्सिंग करने वाले है रेड्मी नोट 9 प्रो मैक्स की जी हाँ लॉक्डाउन में हमारे ये दूसरी उन्बॉक्सिंग है जिसके लिए में काफी जाधा एक्साइड़ हूँ और स्पेशली ये वा अभी GST प्राइस बढ़ गई है तो उसकी प्राइस बता रहा हूँ दिल पे पत्थर रखे इसका बेस विरिंट 664 आपको 16,000 का मिलता है फिर एक 6128 आपको 18,000 का मिलता है और एक 8128 आपको 20,000 का मिलता है लैसे रेड्मी नोट 9 प्रो से इसमें ज्यादा फर्क नहीं है द आपको यहाँ पर दे रहता हूँ तो बॉक्स हैंगे दोस्तों कुछ इस तरह के मिलता है रेड्मी नोट 9 प्रो मैक्स यहाँ पर सामने लिखा गया है वैसे रेड्मी नोट 9 प्रो जैसा है आपको बॉक्स मिलता है बस यहाँ पर मैक्स को उन्होंने एड्ट किया है और पी बात करेंगे दोस्तों आप देखेंगे हैट के लिए आपको 0.880 मिलता है वाट्स पर किलोग्राम और बॉड़ी के लिए 0.475 वाट्स पर किलोग्राम तो थोड़ा कम आपको यहां पर देखने को मिलता है अब जाड़ा ने विस्नी करते हैं फटावट से बॉक्स को ओपन कर दिया और ऑविस्ली सबसे पहले आपको चोटा सा बॉक्स मिलता है इसमें आपको बैक केस मिलेगा जो थोड़ा डिफरेंट लग रहा है जरह निकाल के दिखा देते आपको इस तरीकी का आपको थोड़ा सा डाक शेड में ये बैक के समिलता लेकिन काफे हलका फूलका सा है गोरिले गलस 5 के आपको प्रटेक्शन मिलती है और थोड़ा सा कव्ड एजज भी है और जो बिल्ट है दोस्तो ओविस्ली सकी काफी मजबूत है और ये दोस्तो आपको 208 ग्रम का मिलता है और 8.8 mm की थीकनेस पर मिलता है तो थोड़ा सा चोड़ा भी है और फोन भी पिकसल है और यहाँ पर 48 लेका है बसे ही फरके तो जैसी कि आप देखेंगे 3.5 mm jack, type c port, mic hole, speaker, outpoint, इनकी जो पोजिशनिंगे वो एकदम same to same है और left में देखेंगे आपको sim tray मिलता है दोनों में आपको triple slot मिलता है और right में देखेंगे volume up and down की key और जो power button है उसमें आपको obviously side fingerprint scanner मिलता है वो भी आपको यहाँ पर दोनों में same मिल रहा है और उपर देखेंगे secondary mic hole और IR blaster ये भी same है तो मतलब design दोस्तों दोनों में जो बाहर से वो एकदम आपको यहाँ पर same मिलती है इसको रखते है दोस्तों फिलाल के लिए side में देखते हैं आपको box में यहाँ पर क लाज करता है इस पर एक में वीडियो बनाने की सोच रहा हूँ और आपको यहाँ पर type C cable जो देखने को मिलता है तो यह दोस्तों वह सारे box content फड़ा वट से हमारे phone की तरफ तो यहाँ दोस्तों हमने हमारे phone को boot कर दिया है और setup वगरा सब कुछ कर दिया है और आप देखें आपको जरू से पता हूँगा वैसे डिस्प्ले कर आप देखेंगे तो एकदम सेम टूसे में आप देखेंगे Redmi Note 9 Pro जैसा ही आपको मिलता है 6.67 इंच के आपको एक dot डिस्प्ले मिलती है सेंटर में आप देखेंगे आपको छोटा पंचोल मिलता है और यह दोस्तों आपको ब्राइटने से वो काफी आपको बढ़िया मिलता है और वीवी इंगल्स भी आपको यहाँ पर काफी कमाल की मिलती है बस यहाँ पर अगर थोड़ा 90 Hz भी देता तो मेरी कल से थोड़ा मज़ा आता था लेगिन कुछ इस तरह की आपको यहाँ पर डिस्पर मिलता है वैसे इ गूगल केम का भी आपको सपोर्ट मिलता है जो अकसर सारे शाओमी की फोन में आपको देखने को मिल जाता है और उसके लावा दोस्तों आपको वह वाइफा का भी सपोर्ट मिलता है तो आप वाइफाइ से एच्डी वगरा कॉल्स भी अहाँ पर कर सकते है और साथ में P2I क इसका मतलब पानी वगर आगे अगर छेटे उड़ते तो यह कुछ हद तक इस फोन को बचा सकता है उसके लब सेंसर भी देखिंगे दोस्तों बहुत सारे सेंसर का आपको यहाँ पर सपोर्ट मिलता है तो इस मामले भी आपको यहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं होगी और यहाँ पर fingerprint scanner side mounted face unlock है उसको भी टेश करता हूँ मैं अच्छली में left हूँ तो मैंने इस वाले finger का इस्तेमाल किया तो आप देखिंगे मैं touch करता हूँ और touch करता हूँ और unlock हो गया हला कि आपको touch और press दोनों पर रख सकते हैं मैंने सिर्फ touch पर रखा हूँ आप देखिंगे unlock गया और face unlock की बात कर तो मैं यह वाली finger से उसको unlock करता हूँ देखता हूँ और खुल जा एक्चुली camera के बीच में आ गया ही और देखिंगे खुल गया तो हाँ कुछ इस तरह की आपको face unlock मिलता है तो यह सारी चीज़ आपको वैसेस में काफी अच्छी देखने को मिल जाती यह 8NM पर है Arduino 618 का आपको GPU मिलता है तो performance दोस्तों इसकी काफी बढ़िया है gameplay वगरा सब कुछ यहां पर काफी smooth था लेकिन सबसे अच्छी बात दोस्तों इस processor की यह कि आपको इसमें इंडिया के navigation system का support मिलता है जी हाँ मैंने test करना चाहा तो मैंने GPS वाला app install कि और उसमें देखा तो हमें इंडिया के satellite के भी information यहां पर दे रहा था तो देखके मुझे वैसे काफी बढ़िया लगा वैसे battery के बात करेंगे दोस्तों 5020 image की battery मिलती ये भी आपको same capacity battery मिलती Redmi Note 9 Pro GC लेकिन यहां पर दोस्तों अच्छी बात है कि 33Watt के fast charging का support मिलता है जबकि Redmi Note 9 Pro में आ का setup मिलता है हाला कि Redmi Note 9 Pro में 48MP quad camera का setup था यहां पर दोस्तों अविसली ये Samsung वाला sensor ये primary f1.8 का आपको aperture मिलता है 4K वीडियो शूट कर सकते है night mode वगेरा मिलता है आपको super slow motion मिलता है 960 fps पे 720p में आप शूट कर सकते है और उसके लबाए AI से regarding बहुत सारे चीज़े मिलती है pro color mode भी मिलता है जो actually में live काम करता है आप live अपने photos में colors add कर सकते है उसके बाद अपने साबसे pictures निकाल सकते है तो ये अच्छा चीज़ आपको यहां पर मिलता है Selfie के बात करेंगे दोस्तों यहां पर आपको better selfie मिलती है 32 megapixel की F2.0 का aperture है यहां पर full HD video shoot कर सकते हैं आपको AIS मिलता है और उसके लावे भी काफे सारे AI वाले features मिलते हैं और साथ में दोस्तों उन्होंने selfie में आपको slow motion वाला भी option दिया है 10-20 fps पर slow motion selfie videos भी यहां पर निकाल सकते हैं यहां पर camera के interface देखते हैं आपको कुछ इस तरह की मिलता है यह एकदम टिपिकल Xiaomi MIUI वाला आपको interface मिलता है और यह normal mode फोटो वाला आप देखेंगे ultra wide यहां पर आईसे switch हो सकते हैं और यह 2X है इसमें आपको 10X digital zoom का support मिलता है और वीडियो है short video आप create के सकते है slow motion है और उसके बाद 64 Megapixel का आपको dedicated हापर mode दिया है portrait mode night mode वैसे तमाम features आपको मिलते है और उपर देखेंगे दोस्तो pro color mode AI HDR का support मिलता है और यहां पर देखेंगे तो आपको और भी बहुत सारे options देखने को मिल जाते है वैसे दो स्क्रीन पे म शार्पने से वो सब कुछ आपको वैसे यहां पर काफी बढ़िया मिलते है जो portrait shots निकल करा है वो भी वैसे यहां पर काफी impressive है आप एक dedicated camera review करूँगा उसके लिए आप जरू से stay tune करना उसके लाब आप देखेंगे अच्छे कासे आप ultra white shots पी यहां पर निकाल सकते है और सा अच्छे कासे निकाल कर देती है अच्छे कासे बोके वगरा सब कुछ आपको बढ़िया मिलता है तो हाँ सेल्फी काफी कमाल का काम कर रही है और अगर night की बात करें तो night में तो भूली जाओ आपको selfie में कोई night mode नहीं मिलता है तो बहुत ही ज्यादा dark selfies आती है तो night में आपको अच्छे कासे डिन में वीडियो निकाल सकते है और selfie में देखेंगे दोस्तो इसमें भी आपको EIS मिलता है तो दिन में भी आप अच्छे कासे selfie वीडियो यहाँ पर ले सकते है night की बात करेंगे वीडियो की दोस्तो तो मैंने कोशिश किया अपने society में जाएके सुच काफी बढ़िया रहेगा तो यह दोस्तो Redmi Note 9 Pro Max जो एक्चली में फर्स्ट इंप्रेशन की बात करेंगे तो काफी अच्छा है दोस्तो डिस्पे बहुत इंप्रेसिव है अगर 90 अर्ट होता तो बहुत मजा आता था उसके लब बढ़िया सी बैटरी है जबवरतस फास्ट च के प्रएंगे डियुकरेंगे बहुत कुछ करेंगे और आपका क्या ऐस फोन के बारे मुं और विडियो सा इब देखना है वह भी आप मुझे जरुर से म७लब आट करके बता सकते अई इतना है इस विडियो में दोस्तो फीडियो पसंट आएगा लाइक करना था आप से ग् क्रेवrot दो में क्यों केसा ilczenia आफ ग्यादी टलिए टिल act 2000 टेल आप ग्रिए टेल